आखिरकार अगर हम एक चेहरे की बात करें, जो हम कह रहे हैं ना कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा हटने के बाद यहां पर भारतीय जनता पार्टी के पास कोई चेहरा नहीं रहा, दूसरी कोई पार्टी भी तो एक वैकल्पिक चेहरा नहीं दे पा रही है, किसी का भी तो चेहरा ऐसा नहीं है जो ऐसा लगे कि जिसके पीछे पूरी पूरा गुजरात चल पड़े।
हाँ, वो बात सही है, को दूसरी कोई पार्टी चेहरा नहीं दे पा रही है और शायद मुझे लगता है कि इसीलिए जो आम आदमी पार्टी है वो केजरीवाल जितने बार भी यहाँ प्रचार के लिए आए तो केजरीवाल की गारंटी करके वो उन्होंने सब बातें की, तो और एडवर्टाइजमेंट भी वैसे ही रहा, सोशल मीडिया उनका कैंपेन भी ऐसी रहा कि वो केजरीवाल का चेहरा, केजरीवाल की गारंटी। तो मुझे लगता है कि जो BJP ने शुरू से किया इतने सालों से, उसको उसने स्मार्टली उठा लिया कि आम आदमी पार्टी ने। congress ये नहीं कर पा रही है। congress सिर्फ हमारा काम या हमारी जो सेक्युलर जो छवि है उसके पर मत मांगती रहती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर इसी तरह का ट्रेंड रहा और इस बार अगर कुछ किसी न किसी तरह आम आदमी पार्टी ने कुछ डेंट किया, मतलब BJP को या congress को, और कुछ सीटें ले गए, तो आगे जाके ये पूरा का पूरा जो थीम है केजरीवाल की गारंटी, केजरीवाल, ये चलने लगेगा यहाँ।
पर क्या ऐसा होगा या नहीं होगा संजय जी? हमेशा चुनाव के बाद ही, नतीजों के बाद बताया जा सकता है कि कोई मुकाबला त्रिकोणीय था या नहीं था, क्योंकि ऐसा नहीं है कि गुजरात में इससे पहले कोई तीसरी ताकत आई ना हो जिसने यहां पर चुनाव लड़ा हो या जिसने चुनौती पेश की हो। अगर हम केशुभाई पटेल को ही देख लें, अगर हम पुराने दौर में जाते हुए, यानी पहले स्वतंत्र पार्टी, congress पार्टी, बाद में देखा जनता पार्टी, BJP और congress में किस तरीके से बटा था, पर वो नतीजों के बाद समझ में आया कि हाँ, एक तीसरी ताकत ने डेंट किया था। संजय जी, इस बार क्या आप इस मुकाबले को ट्रायंगुलर देख रहे हैं या फिर वही पारंपरिक तरीका है?
नहीं श्वेता जी, आप ठीक कह रही हैं कि ये तो चुनाव के नतीजों के बाद ही हमें पता चलेगा असल में ये ट्रायंगुलर था या नहीं था। वोट प्रतिशत के हिसाब से, सीटों के हिसाब से, उन उन आंकड़ों के विश्लेषण के बाद हम कह सकते हैं कि सचमुच ट्रायंगुलर था या नहीं था। लेकिन मुझे लगता है श्वेता जी की आहट पहले से ही मिल रही है, ट्रायंगुलर कंटेस्ट है। नतीजे तो आठ तारीख को आएंगे, लेकिन मुझे जो पिछले दो तीन महीनों से चुनावी चुनावी सरगर्मी रही है उसे देखते हुए मुझे लगता है कि ट्रायंगुलर कंटेस्ट है। लेकिन यह ऐसा ट्रायंगुलर कंटेस्ट है जिसमें एक धावक, जो एक दौड़ने वाला, तीन लोगों की रेस है, एक तो काफी आगे निकला हुआ है और दो लोगों में टक्कर हो रही है दूसरे और तीसरे नंबर के लिए। तो मैं इसे तो ट्रायंगुलर मानता हूं और मुझे लगता है कि चुनावी नतीजों के बाद भी आपको ट्रायंगुलर ही दिखेगा।
विनोद जी, आपके हिसाब से?
देखिए, मेरे हिसाब से देखिए परसेप्शन के लेवल पे तो ये ट्रायंगुलर लग रहा है, लेकिन जो मेरे मुझे जो फीडबैक मिला है उसके हिसाब से कुछ पॉकेट्स हैं जहां ट्रायंगुलर है, बाकी ओवरऑल गुजरात में बाइपोलर है। ये मेरी जो जानकारी मिली है। जैसे सूरत है, सूरत में कुछ सीटों पर ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट है, इसी तरह Ahmedabad की कुछ सीटों पर ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट है। लेकिन जैसे जैसे आप रूरल गुजरात की तरफ बढ़ें, सौराष्ट्र की तरफ जाएं, ट्राइबल बेल्ट में जाएं, तो वहां ज्यादातर सीटों पर जो है बाइपोलर कॉन्टेस्ट की ही खबरें लोग बताते हैं। हाँ, आम आदमी पार्टी की चर्चा जरूर है, लेकिन आमतौर पर चुनाव जो है BJP और congress के बीच में ये, और ये जरूर बात है कि BJP हर जगह कॉन्टेस्ट में है और उस, उसकी कोशिश है कि जहां जहां ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट हो वहां उसको फायदा मिले, आम आदमी पार्टी congress को डेंट करे। लेकिन congress इस उम्मीद में है कि शायद शहरी क्षेत्रों में जो है भारतीय जनता पार्टी को आम आदमी पार्टी डेंट करेगी तो उसका फायदा उसे मिले। अभी सारी चीजें तो नतीजों के बाद इसका विश्लेषण संजय जी बहुत बेहतर तरीके से करेंगे, थोड़ा बहुत हम लोग भी करेंगे, लेकिन अभी तो मुझे यही लग रहा है।
इस समय हम तस्वीरें भी आपको दिखाते हैं। आनंदीबेन पटेल इस समय वोट डाल रही हैं। बड़े बड़े नेता यहाँ से जो गुजरात से बाहर निकले हैं, अब चाहे प्रधानमंत्री से लेकर अब आनंदीबेन पटेल, मतलब एक नेताओं की फहरिस्त आप देखते जाइए। एक राज्यपाल आप राज्य से बाहर जाते हैं लेकिन अपने राज्य में वोट डालने जरूर वापस आते हैं। ये बहुत बड़ा संदेश भी सभी लोगों के लिए हो जाता है, मतदाताओं के लिए हो जाता है कि वोट डालने जरूर निकलिए। कुछ देर में अमित शाह भी निकलेंगे वोट डालने के लिए। प्रभु प्र, प्रभु चावला भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। प्रभु जी, जब ये सारे चेहरे सामने आते हैं, वोट डालने के लिए आते हैं, तो गुजरात को अपने उस अंतिम मंत्रिमंडल की भी तस्वीर नजर आती है जहां से प्रधानमंत्री निकलकर, मतलब नरेंद्र मोदी निकलकर मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़कर प्रधानमंत्री देश के बने थे। भले ही वो यहाँ की बागडोर न संभाल रहे हो, लेकिन उनके साथ जो प्रतिष्ठा और गौरव गुजरात का जो आ जाता है वो जुड़ ही जाता है। और ये सारे चेहरे शायद कहीं पर पूरी जनता को वो रिमाइंडर भी एक तरीके से देते रहते हैं।
श्वेता, आपने ठीक है, परंतु एक बार मैंने जो परिवर्तन देखा है पिछले 40 सालों में और पर्टिकुलरली पिछले 10 साल के अंदर या 8 साल के अंदर, वोट डालने कौन जा रहा है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता जा रहा है। अब आपने कहा कि यूपी की गवर्नर वोट डालने गई हैं, उनके वोट डालने से कोई शायद वहाँ परिवर्तन इतना होने वाला नहीं है इलेक्शन के रिजल्ट में, परंतु उनको दिखाना, उनका चेहरा दिखाना एक तरह से प्रचार हो जाता है कि ये आपने आपने पोलिंग बूथ के बारे में उनकी फोटो दिखाई, उनको दिखाया, जितनी बार भी कल भी देखा हमने कॉर्पोरेशन इलेक्शन में, पहले भी दिखाते थे हम वोट देते हुए लोगों को, परंतु अब कुछ ज़्यादा उन लोगों की पर्सनैलिटी ड्रिवन जैसे नारा चल रहा है, पर्सनैलिटी ड्रिवन वोटिंग पैटर्न दिखाया जा रहा है।
उससे प्रचार होता है कि हमारे अभी तक congress के किसी नेता का हमने दिखाया नहीं है, क्योंकि उनके इंपॉर्टेंट नेता है ही नहीं जिनको दिखाया जा सके। ये नहीं कि हम दिखाना नहीं चाहते। आपके सिर्फ केजरीवाल जी जहाँ पर गए हैं, देखा है आपने वहाँ पर कि वो दिखाने के लिए वो ये केजरीवाल तो वोट डालने गए नहीं है। परंतु एक बात और है श्वेता जी, जैसे आपने बड़े बड़े नेताओं का नाम लिया, मैं देखूंगा कि शाम तक क्या आडवाणी जी वहाँ वोट डालना जाते हैं कि नहीं जाते हैं, कि आडवाणी जी भी आपको पता होगा कि गुजरात के वोटर रहे हैं, अब चेंज हो गए हैं तो पता नहीं है मेरे को कि आडवाणी जी वहाँ पर वोट डालने जाते हैं कि नहीं जाते हैं। हालांकि 94 ईयर 95 के हो गए हैं, जब 100 साल की उनकी माँ जा सकती है तो आडवाणी जी के लिए भी कोई अरेंजमेंट किया जा सकता था कि वो भी अपना वोट डालने जाएँ। परंतु तीसरे क्वेश्चन पे आता है ट्रायंगुलर की फाइट की जो आप बात बार कर रही हैं। ट्रायंगुलर फाइट किसको कहते हैं, ये संजय जी हमारी अच्छी तरह बता सकते हैं आंकड़ों के हिसाब से। ट्रायंगुलर फाइट है कि नंबर ऑफ सीट्स किसकी आती हैं या नंबर ऑफ वोट्स लेने के बाद अगर आप 15% आप पार्टी को वोट मिल जाते हैं या 20% मिल जाते हैं, उसके बाद 5 सीटें भी नहीं मिलती, तो उसको ट्रायंगुलर वोट मान के फाइट लेकर के चलेंगे या नहीं होंगे कि आपका प्रभाव तो है पर उसमें वोटों में कन्वर्ट करें, सीटों में कन्वर्ट नहीं हो रहा है। तो ट्रायंगुलर फाइट जब जब शाम को देखें कि वोट परसेंटेज के साथ सीटें भी बढ़ी हैं कि नहीं बढ़ी हैं, किसी की खाता भी किसी का खुला कि नहीं खुला है, डबल डिजिट का नंबर भी आएगा कि नहीं आएगा, ये सारा गुजरात एक एक्सपेरिमेंट हुआ है। पहली बार ट्रायंगुलर फाइट जिसको हम परसेप्शन के हिसाब से कह रहे थे विनोद हमारे भाई कि परसेप्शन ट्रायंगुलर फाइट का है, पर गुजरात के अंदर ये देखा कि ऑल्टरनेटिव अगर ट्रायंगुलर फाइट के अंदर आप निकल करके आती है तो मोदी जी के लिए 2024 के अंदर बड़ी ये प्रॉब्लम हो सकती है कि वहाँ पर 26 की 26 सीटें आती हैं, अगर आप पार्टी वहाँ पर कुछ सेकंड पार्टी बनकर 20-25% वोट जाती है तो इसका प्रभाव 2024 के ऊपर गुजरात का जो इलेक्शन आज तय करने वाला है कि 2024 के अंदर क्या होगा।